अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम बनाएंगे Korean style chilli garlic potatoes mushrooms. तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो आलू लिए हैं मैंने बड़े साइज़ के, इस, इसके छिलके हम उतार लेंगे और इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि इसके ऊपर छोटा सा भी छिलका ना रहे। अच्छे तरीके से साफ़ करेंगे और इसे हम कट कर लेंगे। छोटे छोटे साइज़ में हम इसे बराबर रख के कट कर लेंगे। छोटे बड़े कट नहीं करेंगे क्योंकि फिर जब हम इसे बॉईल करेंगे तो कुछ कुक हो जाएंगे और कुछ जो है वो कच्चे रह जाएंगे। तो इसे हम बराबर से कट कर लेंगे छोटे छोटे पीसेस में ताकि ये एक जैसे ही बॉयल हो जाएं। आलू हमारे कट हो चुके हैं। यहाँ मैंने पहले से ही पानी बॉयल होने के लिए रख दिया था, तो इसमें हम ये कट किए हुए आलू इसके अंदर हम शामिल कर देंगे। इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकाएंगे और सात से आठ मिनट के लिए पकाएंगे। यहाँ पे आलू हमारे कुक हो चुके हैं, तो इसे हम इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे कि आलू जो हैं वो बहुत ज़्यादा कुक ना हो, ओवर कुक ना हो। ये देखें बिल्कुल इस तरह के। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हम आलू को अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। इसमें छोटे-छोटे टुकड़े बिल्कुल भी ना रहें, अच्छे तरीके से मैश करेंगे। इसके अंदर अब हम शामिल करेंगे एक कप कॉर्नफ्लोर, जो बिल्कुल फुल भर के नहीं डाला, इसके अंदर मैंने लेवल करके डाला है। जो हमने आलू को मैश किया है वो गर्म ही हो, ठंडा नहीं होना चाहिए। तो गरम-गरम के अंदर ही हमने सारे ये जो है मिक्स करना है और आपने ध्यान रखना है कि आपका हाथ ना जल जाए। सो आप इसके चम्मच की मदद से भी इसको मिक्स करते हैं, मैं हाथ के साथ मिक्स कर रही हूँ। पहले इसको कॉर्नफ्लोर के साथ मिक्स कर लेंगे और फिर हम थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें ऐड करेंगे और एक अच्छी सी डो तैयार कर लेंगे। बिल्कुल नरम सी डो तैयार करेंगे, बहुत सख्त नहीं होनी चाहिए। तो पानी का आपने बहुत ख्याल रखना है कि बस थोड़ा-थोड़ा सा ही डाल के इसको जो है ना डो तैयार करनी है हमने। डो हमारी तैयार हो चुकी है और ये देखें कितनी नरम और सॉफ्ट सी है। ऑयल लेंगे और हाथों को अच्छे तरीके से ग्रीस कर लेंगे और अब हम छोटे-छोटे से बॉल बना लेंगे इसके। बहुत ज़्यादा बड़े नहीं लेंगे, जैसे एक चम्मच खाने का होता है उसके बराबर हम लेंगे। और आपने इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि जितनी बार हम ये बॉल बनाएंगे उतनी बार दोनों हाथों पे हम ऑयल लगाएंगे और बॉल बनाते हुए इसमें क्रैक नहीं होने चाहिए। एक बोतल लेंगे और इस बॉल के दरमियान में रख के इसे हम प्रेस करेंगे।
कोई भी घर पे एक्स्ट्रा बोतल रखी हो आप उसके साथ कर सकते हैं। ये देखें बिल्कुल mashroom के जैसे जो है ना ये तैयार हुआ है। और बाकी का भी हम इसी तरीके से बना के तैयार कर लेते हैं। और इस चीज़ का भी हमने ध्यान रखना है कि ये ज़्यादा मोटे ना हों, पतले हों, क्योंकि जब हम इसे बॉयल करेंगे, पानी में डालेंगे तो ये थोड़े फूल जाएंगे एक्स्ट्रा, तो बहुत बड़े हो जाएंगे। इस वजह से इसे हम पतले पतले से ही बनाएंगे और सारे तैयार कर लेते हैं। यहाँ हमारे जो हैं Potato mushrooms तैयार हो चुके हैं और यहाँ मैंने पहले से ही पानी रख दिया था बॉयल होने के लिए हाई फ्लेम पे। तो अब हम इसमें सारे मशरूम्स डाल देंगे और इसे हम बॉयल कर लेंगे। अब हम इसे दो से ढाई मिनट के लिए बॉयल कर लेंगे। और ये देखें ये पानी के बिल्कुल नीचे हैं। ये देखें अब ये पानी के बिल्कुल ऊपर आ रहे हैं, तो इसका मतलब है कि ये बॉयल हो रहे हैं। जैसे ही ये सारे ऊपर आ जाते हैं तो बाकी का प्रोसेस मैं आपको बताती हूँ। फिर एक बाउल में मैंने ठंडा पानी ले लिया है और इसमें मैंने बर्फ़ के कुछ क्यूब्स भी डाल दिए थे। तो जितने भी ये Potato mushrooms हैं ये इसमें मैं डाल दूँगी ताकि ये ओवर कुक ना हो, बिल्कुल सेट हो जाए। ये जो मैं ठंडे पानी में Potato mushrooms डाल रही हूँ, ये देखें पानी के बिल्कुल ऊपर ऊपर हैं। ये देखें ये जो Potato mushrooms हैं ये पानी के अंदर जैसे ही नीचे बैठ जाते हैं तो इसका मतलब है ये ठंडे हो चुके हैं। तो ये अब मैं एक बाउल में निकाल लेती हूँ। अब हमने Potato mushrooms एक बाउल में निकाल लिए हैं, तो इसमें अब हम शामिल करेंगे एक खाने का चम्मच soya sauce, hot chilli sauce एक खाने का चम्मच इसमें ऐड करेंगे। ये मैं कप से निकाल लेती हूँ चम्मच की मदद से। और अब हम शामिल करेंगे इसमें सिरका एक चाय का चम्मच और नमक ऐड करेंगे इसमें हाफ टी स्पून, क्योंकि सोया सॉस में भी नमक होता है। चीनी ऐड करेंगे वन टीस्पून, एक चाय का चम्मच। कुटी लाल मिर्च एक चाय का चम्मच। इसमें अब ऐड करूँगी ग्रीन अनियन एक खाने का चम्मच चॉप किया हुआ। अब हम गार्लिक ऑयल जिसे तड़का कहते हैं वो तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ लिया है चार से पाँच चम्मच कुकिंग ऑयल। पैन हमारा गर्म हो चुका है, फ्लेम ऑन है और एक खाने का चम्मच लहसुन चॉप किया हुआ। इसे हम हल्का सा इसका कलर चेंज करेंगे, बस हल्का सा, बहुत ज़्यादा इसे ब्राउन नहीं करना हमने।
अब हम इस तड़के को गरम-गरम अपने इस Potato मशरूम्स में डाल देंगे जिसमें हमने मसाले डाले हुए हैं। इस तरीके से इसे अब हम मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही यमी सी, बहुत ज़बरदस्त टेस्टी रेसिपी है ये, आप भी ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को subscribe करें, लाइक करें एंड शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ।
जिन्होंने मेरे चैनल को subscribe किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। ये देखें, ये इसे अब मैं कट करके भी आपको दिखाऊंगी। ये अंदर से बिल्कुल बहुत ज़बरदस्त कुक हुआ है।
बहुत सॉफ्ट और बहुत मज़े के यमी से। तो मुझे दुआओं में याद रखिएगा, अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। न्यू रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।